आपना देव के इस एपिसोड में आज हम पहुंचे हैं पुषकर जहां पर है विश्चु का एक मात्र ब्रह्मा मंदिर आज हम जानेंगे कि आखिर पुषकर में ही ब्रह्मा मंदिर क्यों है और इस पवित्र सरोर में डूपके लगाने का कितना यहां पुषकर में और यह जानेंगे कि आखिर विश्व में ब्रह्मा जी का एक ही मंदिर यहां पर क्यों है साथ ही ये भी जानेंगे कि आखिरोनों ने ऐसा कौन सा यग्य किया था कि सावित्री यहां से रूट के परवत पर चली गई और उनके पास में अर्धांगनी के रूप में गायत्री आ गई तो आई ये चलते हैं ब्रह्मा मन्मुद्ध जापुर के दक्षिन पश्यम में इस्तित अजमेर हिंदू मुस्लिम धर्म का संगम इस्थल रहा है अजमेर से मात्र 14 किलोमीटर की दूरी पर इस्तित पुषकर मंदिरों और जीलों के लिए प्रसिद है अरावले परवित श्रंखला का नाग परवत अजमेर और पुषकर को अलग करता है पुषकर के मुखे बादजार के अंतिम छोड पर ब्रह्मा जी का मंदिर बना है मंदिर का वर्तमान स्वरूप गोकल चंद पारेख ने 1809 इस्वी में बन वाया था ये मंदिर देश में ब्रह्मा जी का एक मात्र प्राचीन मंदिर है मंदिर के पीछे रतनागिरी पहार पर जमीन तल से 2399 फुट की उचाई पर ब्रह्मा जी की प्रतम पत्नी सावित्री का मंदिर है पुशकर धाम को लेकर लोगों में ऐसी आस्ता है कि लोग इसे तीर्थ राज पुशकर के नाम से बोलते हैं ये भगवान ब्रह्मा के एक मात्र मंदिर के लिए पूरे विश्व में जाना जाता है इसे भगवान ब्रह्मा का निवास इस्थान भी कहा जाता है मंदिर के बगल में ही एक मनोहर जील है जिसे पुशकर जील कहते हैं पुशकर जील का हिंदू धर्म में बहुत ही महत्व है पौरानिक कथाओं की अनुसार पुशकर जील का निर्मान स्वैम ब्रह्माजी के हाथ से कमल पुश्प गिरने से हुआ ब्रमाजी द्वारा यग्य इस्थल की खोज में उनके हाथ से यहां कमल पुष्प गिरा था और पानी की धारा बहे निकली कार्थिक के महिने में श्रधालू बड़ी संख्या में एकठा होकर इस पवित्र जील में टुब की लगाते हैं धार में एक माननेता है कि हिंदू श्रधालू के लिए पुष्प बहुत महत्वपून तीर्थिस्थल है ऐसा माना जाता है कि पृतेक व्यक्ति को अपने जीवन में एक बार पुष्प की यात्रा अवश्य करनी चाहिए पुष्प कर हिंदू धर्म के सबसे महत्वपून तीर्थों में से एक है पुष्प को सभी तीर्थों का गुरू कहा जाता है इसका महत्व बनारस या प्रियाक की तरह है बद्री नारायन, जगनात, रामेश्वरम, द्वार का इन चारो धाम की यात्रा करने वाले किसी तीर्थ यात्री की यात्रा तब तक पूर नहीं होती, जब तक वो पुष्प कर के पवित्र जल में इसनान नहीं कर लेता पुष्प कर सरौर के होने वाली आरती के लिए कहा जाता है कि यहाँ पर जो तीन सरौर है उनकी आर्थी है और ये तीन सरौर का महत्तम में क्या है इनको जानने के लिए यहां कौन-कौन सी कता हैं। को जानने सब्सक्तला कि अभ्यम हरी ऑपाल जी पाराशल जो यहां पर तिर्थ राजु स्कुर कि पुझार्एं और विधालने वोद्धन दाने कि यह जानते हैं पुजा विक रवात यहां पर कुषकर में तो वी महतम यहां बॉद Brysom करका और जो तिन सरोर है यह जो आर्ति योगत विश्णु बघवान जी ने भगवान विश्णु की नावी से कमल का पुसपतन हुआ उस कमल ब् SAR oc ब्रहमा जी ने का म्रत्यू लोग मेरा भी तीर्थ होना चाहिए तो ब्रहमा जी ने ब्रहम लोग से पुष्प गिराया वह पुष्प ब्रहमांड के चक्कल लगाता हुआ इसी बीच में आके गिरा था गिरने से साथ पाताल फूड़ गए और जलका उत्पती हुआ जिए कोई मंदिर नहीं तो पुष्क तीन पुष्कर के से जहां पंखुणियां गिरी थी महां भी साथ पाताल पूड़ निर्मल जन निकल गया तो जैश्टी सबसे बड़ा दूसरा है मध्य और तीसरा कनिष्ट तीन पुष्कर के नाम से विख्याते अभी वरतमान में कन विख्याते तो उसको कनिष्ट को डिखाई दिए तो उसने खूर में कम हो गया रातरी को महीं विष्राम किया वह उठा वो बहला है और मन्दिर गया अभी हुआ हुआ आच कि मानने वाला नहीं है तो ब्रह्मा जी जैसे उसे सेना से उसने पानी में सिनान किया सबको जवान का बूड़ा कर दिया सबके सपेट डाड़ी बाल उट गए तब से उसका नाम बूड़ा पुसकर हो गया जबकि तीन पुसकर जेश्ट्रमद्र कनिष्ट ब्रह्मा विष्णु महेश त्री पुस्कर के नाम से विख्यात है तब ब्रह्मा जी ने यहां 10101 पर तफश्या किया था तफश्या परीबोर्ण होने के ब्रह्मा जी ने यग रख का और्तिक सुख्या इकादसी से पूणिमा तक पांत दिन यग यग का मुरत निकाला गया तो बग्वान ब्रह्मा जी के चार पुत्र है तो feminist ब्रहम्मा जिने अपने पुत्र को बूलाई को बहुत बहुत नहा तो नाराज जी बड़े प्रसंद हो एक पिता जीन मुझे आज कोई कारे सोपा है नाराइन नाराइन करते हुए गई जाके मा को बोला है मा पिता जी बड़ा भारी यग करें आपको यग में चलना है तब सावत्री चलने को तैयार होती है आदे रस्ते में नाराज जी को मन मे इसलिए आप सहलिओं के साथ में लक्ष्मि के पारवती इंदरानी सब सही के साथ माता जी न सोझा लड़का सही कह रहा हूं देवता बेटे में के लिए रोड जाती है नारज जी तर आगे ब्रह्मा को बोल देते हैं कि ये पिता स्री माता सोला सिनगार करके आएगी और अपनी सहलियों के साथ में आएगी तो ब्रहमाजी को चिंता हो जाती है क्योंकि हिएग का समय निकला जा रहा था पहले मुरत एक दफ़ा निकलता था अब हम पंडी जब चाह मुरोद जब चाह मुरोद निकाल देते हैं तो पहले मौन अटल था ब्रहमाजी चिंता सिली होई को उर्थों को सिनगार में टाइम लगता है कई भी जाना और तो एक घंटा पहले लेडिस को बोलना प्रद्श बाके तैयार होते है तो ब्रहमाजी निंद्र को बुलाया कि इंद्र देव जाईए को लड़की मिले उस तो ब्रहमाजी को संफून करना रहामन संपश बंद्र को मंत्र द्वारा कुषा बना देवता का नहीं तौक्ष वर्ना प्रद्वा बाहन जिसका नाम हुआ गायतरी का मूर्ती बना कि उसको गायतरी का रूप देखके आगवशन पहना के ब्रह्मा जी के पास बेठा दिया अब स्वास वहा सावति हुआ यह प्रारम ओर आके देखती ब्रह्मा के पास दूसरा पत्नी तो सावतिरी आग बबुला हो जाती गुस्षा हो जाती है तो ब्रह्मा जी बोलते हैए सावति आपको यह निए आपको यह मिलेगा, हर तरफ यह कह सकते हैं कि यह पूरा तीरति श्टल है पुसकराज जहां पर गायत्री है, साविती है, ब्रह्मा जी है, श्यूजी के मंदिर भी है, अब तो रगनाजी का मंदिर भी यहां पर है, तो उत्तर दक्षन का सामन जिसे भी यहां पर देखने को मिलता है, और रियाति पूरे भारत से यहां आते हैं, एक परेटा निस्तल हो चुका है, जे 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 पुषकरा जे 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 पुषकरा जे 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 पुषकरा जे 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 ब्रह्मा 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 इस ब्रह्मा घाट पर बहुत सारे पुजारी हैं, जो पूजा करवाते हैं, और जो शच्दाल हुए पूरे भारत से भी आता है और सर्वधर्म यहां पर देखा जा सकता है मैं साथ निली से बदा रहे हुए अधिया नाम क्या है आपको जस्परीद तो उसी को देखने के बस जिक यहां पर आये थे देखने के लिए अपने यहां कागा क्या मंदिर देखा और किस तर की कुछ कथा है आपने सुनी इस पार यहां के लेकर कि कुछ कर क्यों कहलाता है करने के टाइम पर अपने हाथ से अपने हाथों से जब पुश्व यहां पूजा किस तर की पूजा है यह किस तर की पूजा कि आपको बताया होगा कि हम सरवर की पूजा करा रहे हैं अपने अपने घर परिवार के लिए सब्सक्राइब पूजा करिए बस और कुछ नहीं के साथ इनकी वाइब परजाई क्या आपने मतलब आपने अभी चाहिद नियूली मेरीड है आप लोग ना तो तो किस तर की काम ना आपने बहुशे के लिए मांगे और आप मंदिर सावित्री और गायते दोनों पाहड पर आपको पाहड चलना पड़ेगा उसके लिए और यह भी आप जान पाएंगी क्यों सावित्री पाहड पर शायद आपको अपने घ्रस जीवन में कुछ उसकर सीखने को मिलेगा कि किस तर से होती और क्या यहाँ पे मन में था कि सभी लोगों को नहीं पता शायद और इसी लिए हम प्रयास करते हैं कि जो जितने भी तीर्ट इस्तल से हैं हम हमारे प्रोक्रम आपना देवु में उनके बारे में बता हैं अचा संजर जी एक ची बता है आप अभी पूजा करवारे तो जो शर्दालों यहां पर आते जितने भी लौते हैं तो किस तरह की पूजा यहां पर सरवर्पर होती है किन किन की पूजा हो देखिसर वैसे पुष्कर जो त्रत है यह सत्यूग का त्रत इस्तल है से जिस सनमय सटयोगम केवलम पुश्करम है सर्ष्टी मुधी में टो इन सबसे पहला यूज वहता सतयूग सतयूग से लनियुक में केवलम पुष्करम, में जो पुष्कर का शेक्यरक यहां ज़ारों गुशे表示 मन्लमा यहां से नियुक कर्णाय पुषकर का Metro оч मने तो आदी अनादी काल से पहले सत्यू के जमाने में यहाँ पे सभी देवता रिशी मुनी निवास करते थे क्योंकि पुशकर को तपू भूमिक आ गया है यहाँ पे लोग तप करने आते हैं ध्यान करने आते हैं और समय बदलता गया धीरे धीरे तरेता आया दुआपर आया कलियुक आया तो अभी कुछ महीनों में जैसे हमने देखा च्छे महीनों में चार महीनों में पुशकर में शर्डा लोगों की संक्या भारीत आधात में बहुत ज्यादा और बढ़ गयी है यहां पे शर्दादू दिलों दिन बढ़ते जा रहे हैं अब जैसे आपने पूछा किस कारे के लिए आते हैं आपे देखिए कारे तो भारत वर्ष में अनिकों होते हैं लेकिन प्रमकुरूपृत से दो कारे के लोग लोग आते हैं पुशकर एक एसा तिरत यह स्तल है जहां पे सरू पित्रों की पूजा की जाती है अपने पित्रों की मोक्ष ब्राप्ति के लिए कि लो है एक हिनुदू दर्म में गुरु का इस्तान बड़ा बना गया है गुरू-ब्रह्मा गुरु विष्नु गुरु देव हैं गुरु शाक्षाट सा recorded शिर्वरु ए नमोनों में पुषकर तिर्थ एक इस्ता सिर्थ इस्तले जहाँ पे सरू पित्रों की पूजा की जाती है यहाँ पे साथ पीडी की पूजा होती है माता पिता दादा दादी नाना नानी पूपा पूपी सब्त पित्रों की पूजा परिवार और पित्र शान्तिगी होती है यहां पे जो लोग पित्रों को पिंड देते हैं, कहते हैं पुषकर बेकुंट दाम है, बेकुंट लोग है, पदम पुरान एक किताब निकलती है, गीता प्रेश गोरकपुर से, उसमें पूरे पुषकर का वणनन दिया गया है, जो यहां पे पित्रों की पूजा करता है, उन मासी तक यग्य का आयोजन किया शास्त्रा नुसार यग्य पत्नी के विना संपूर नहीं माला जाता और माता सावित्री ब्रह्मा जी की पहली पत्नी है यग्य के दौरान पूजा का शुब महुरत निकला जा रहा था सभी देवी देवता यग्य स्थल पर पहुँच कर लेकिन सावित्री को पहुँचने में देरी हो गई कहते हैं जब शुब महुरत निकलने लगा तब कोई उपाय ना देख ब्रह्मा जी ने नंदिनी गाय के मुख से गायत्री को प्रकट किया और उनसे विवहा कर यग्य पूरा किया इस बीच सावित्री जब यग्य स्थल पहुँची तो वहां ब्रह्मा जी के बगल में गायत्री को बैठा देख क्रोधित हो गई और उन्होंने ब्रह्मा जी को श्राप दे दिया कि पृत्वी के लोग उन्हें भुला देंगे और कभी उनकी पूजा नहीं होगी सावित्री माता के इस श्राप से सभी देवता चिंता में आ गए और सभी ने मिलकर देवी सावित्री से विंती की वो अपना श्राप वापस ले ले देवताओं की प्रातना पर देवी पिघल गए और कहा कि ब्रह्मा जी केवल पुषकर में ही पूजे जाएंगे इसके अलावा कहीं भी ब्रह्माजी का मंदिर नहीं बनेगा इसी कारण पुश्कर के अलावा और कहीं भी ब्रह्माजी का मंदिर नहीं है सावित्री का कोद इतने पर भी शांत नहीं हुआ उन्होंने विभा कराने वाले ब्रह्मन को भी श्राप दिया कि चाहे जितना दान मिले ब्रहमन कभी संतुष्ट नहीं होंगे गाय को कल्योग में गंदिगी खाने और नारत को आजीवन कुवारा रहने का श्राप दे दिया अगनी देव भी सावित्री की कोप से बच नहीं पाए उन्हें भी कल्योग में अपमानित होने का श्राप मिला पुष्कर में ब्रहमा जी से नाराज सावित्री दूर पहाड़ों की चोटी पर विराज दी है पहाड़ी पर है सावित्री मंदिर और ब्रहमा जी से इत्ती दूर सावित्री क्यों पहाड़ पे जाकर बेट गई अब ही समय इस रोपय से ही जाएंगे सावित्री मंदीर की आखिर सावित्री रूट कर क्यों इतनी दूर पहाड़ी पर चले की आईए हम चलते हैं सावित्री मंदीर सावित्री जी इतनी दूर क्यों यहां पर पहाड पर विराजमान है इसे के बारे में जान लेते हैं सावित्री जी मंदिर में सेवा करने वाले केलाजी मिश्वस है केलाजी वो कथा क्या है कि महासारस्वती सावित्री यहां पर इतनी दूर है ब्रहमा जी ने पुश्कर में सरस्टी की रचना के लिए यग्य किया था तो जब यग्य किया था तो पत्नी के बिना यग्य पूरा नहीं हो सकता है सावित्री जी को देव लोग से आने में थोड़ा देरी हो गई थी तो उन्होंने गायत्री जी से दूसरी शादी करके यग्य शुरू कर दिया था देव लोग से जब यह पहुँची अपनी जगे दूसरी इस्त्री को बैठे हुए देखा तो यह नाराज होके यहां पे आ गई अच्छा कुछ इन्होंने श्राब दिये थे ब्रह्मा जी को श्राब दिया था कि पुछकर के अलवा कहीं पूजा नहीं होगी एक और चीज है कि क्योंकि माँ गायत्री उस समय वहाँ पर यग्य में थी उसके बाद से उनका इतना महतम में है तो क्या वो भी सावित्री के कारण है या ब्रह्मा जी ने में उनको श्राब गायत्री एक ही तो है दोनों अलग है वो तो ब्रह्म देवता की जो होती है वो है बाकि तो दोनों एक ही है सावित्री ये एक बड़ी बात है लोग गायत्री सावित्री को थोड़ा सा अलग मानते हैं लेकिन जैसा केलाजी ने कहा कि एक रचना थी नारजी का प्रह्मा जी का और यों कहें कि एक कथा या उसको बनाये गया एक वातारोन तयार किया गया और किसीन किसी कारण से ये सब कुछ हुआ इस समय हमें पहार पर जहां पर सावित्री मंदिर है और आप सामरे देख रहे होंगे कि पुष्कर यहां पर जो सर्वर्यों दिखाए दे रहा है ब्रह्मा मंदिर दिखाए दे रहा है और सावित्री का यहां मंदिर इतनी उचाय पर क्यों है यह जाने के लिए हम यहां पर पेचे साविति मंदिर भी है और यहां पर आ रहा हैं कि आखी सावित्री जी यहां पर इतनी दूर मंदिर पर क्यों है कुछ लोग यहां पर है नुट उसी मेरा पारे नहीं क्या लगता है यह जी आपने कहानी जो है यह अपने जो देव के देव हैं हमारे ब्रमाजी उनक्यों लेकर कहानी है और मुझे भी पता है कि पुषकर ही एक मात्र जगह है जहां पर पुषकर सरुवर है व्रमाजी का मंदिर है और अच्छी जगह है पुश्कर तो हम लोग आते रहते हैं सब्हों पर मेरा नाम चित्रा है और ब्रह्मा जी का मंदिर में हमने सुना था कि की पुश्कर में है दर्शन करने चलते तो यह इसकी जानकारी अब हम यहां के लेंगे अब है कि खाओ यह ट्रसुके लिए प्रोग्रामें अपना देव्ट जिन क्यों नहीं पता यह कि पाता है कि ब्रह्मा घी का एक क्यों लेक मंधिर तुस्य गाइत्री पतनी नहीं थी पतनी नहीं थी लेकिन उनको यग के लिए पतनी बनाइगा अब आपको कुछ पता है इस बारे में यह मुझे पता है कि ब्रोप जी की जो पतनी थी वो थी सावितरी देवी जी लेकिन कि कि सी कारण से जो एक अनुष्ठान होने वाला था आपी एकका तो उसमें शायद जो है नारज जिया किसी ने विवदान डालने के लिए गायत्री जी को जो है ब्रमा जी को आके बोला जब समय निखल रहा था कि आप जो है जल्दी से अनुष्टान को पूरा कराईए और समय क्योंकि गायत्री जी दूर थी आनी पारी तो उनक को यह भी लगा कि ब्रमा जी ने जो है हमारी जो ब्रमा जी देव है उन्होंने भगवान जो है उन्होंने उनके साथ दोका किया है गुस्ते में आकर जो है सावित्री देवी ने उनको एक श्राब दिया माता शावित्री जो है उन्होंने ब्रमा जी को श्राब दिया और उ उसी चीज इस अनुस्तान के बाद जब गायतरी जी का जो इस्तान है वो काफी बड़ा और हम सभी लोग जितने वेश्णों जन है और जो गायतरी भकते हैं वो पंदर भी पढ़ते हैं जिसको बड़ा पवित्र माना रहता है कि आम भूब वह स्वहतस वितुर वरणम बर्ग कि दिखों देवस से दे मही दियो यूनन और अप्रचों दया हैं तो एक अपना हीमत रहती मरिति का जितना शर्षस्वत्री चाहिए जितना सावीत्री और लोग इसी इसी कामना के साथ कि उनपर आश्रवात बना रहे इस गरती कि बंदीर में इस MARY की गयान के सवीतरी के मंदिर में यहां पर दर्शन करने हैं जैसा हमने कहा की जब confirmsme चीर की प्रसिदिव न है क्अ कि एक में ईक मात्र मंदिर हैं तो यह फांपना के वह लाग्धास्तानी व्हार्ष भार्ष बर्ष भूर्वे बार से और यहां तकिम इस तो कंडे आते हैं। कोछ ऐसा ही है, जो आरहे हैं रहा है रमेश भाही है। रवेश्ट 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 प्रहूमा है कि अल्ली बर्हा इंपल या भी मुझत जाए कर दोडिया और हां पिपन सब्सक्रणी बहुटे कि अनली बत बेस बाशना चेमल इंपलने को दो भी? और क्वेच्छा मुझत पुष्कर्णा है on the internet or seeing some stuff about that on TV. One is important, I think this is important question. How do you treat the Pushkar? As a tourist place or as a holy place? As a holy place. We were supposed to go from Jaipur to Udaipur. We took a detour to come to Pushkar just for this temple. Okay. Inki wife we hai Ashmeta saath mein. Jo Mooltay guzaat sa hai. So Ashmeta, how do you feel in Pushkar? मैं पुरक एपिडू हो अवार बाल को ते दो यह आ लापक कने चालो इसाम užu कर फिरींबडा हो जैसे डी जाना इसपा्मार से मिनले करनी अवेन एंडून आफ्टे प्रयोग बाल किसले हो? सबीटेटाइब को निए रियालाइज देर गायतरी टेंपल याद्री माता इस वह फैमिली जैसा मैं ने का यहीं नहीं पूरे विश्व में है और जैसा असमिता ने सुनाया से लगता है कि हाँ अभी भारतिया संस्कती भारत छोड़ के जाना वालों में भारत में हिंदू धर्माम्रमवा लंबी अपने अपने तीर्थों पर जाते हैं बदिनाध केदारनाःत प्रियाग राज अनेक Contयों पर आते कारण कि यह जगत पिता ब्रह्मा जी की नगरी है और यहा पर उनका मंदिर भी है लोग उनके दर्शन करते हैं और नोकाम्णा के साथ करते हैं कि धिंगता यस रष्टी का धियान रखे और कभी किसी के की नो हो और विमारिया नहों साथ ही इसपुष्कर में इस बाथ को लेकर भी हिस्नान करते हें क्योंकि यहाँ पर उतना ही पुर्दे मिलता है जितना प्रयाग्राज में डूपकि लगाने से मिलता है तो आज की ऐप ebisode में बस अगले एपिसोड में फिर किसी आपना देव के दर्शन करेंगे तब तक के लिए नमस्कार